आज हम आजाद हैं चाहे वो बॉध्धी कस्तर पर हो या सामाजी कस्तर पर हो आजादी के 71 वर्सों बाद जहां देश विकास के इस यात्रा में बुलेट ट्रेन, स्मार्ट सीटी, स्मार्ट गाउं जैसे नए-नए आयाम जोड़ रहा है वही दूसरी हो है हम आपको रूबरू करवाते हैं एक गाउं की उस तस्वीर से जिसे देखकर हम खुद को क्या वाकई आजाद कह पाएंगे जहाना तो यातायात को सुगम बनाने के लिए सरक है नहीं गाउं के लोगों के स्वास्त की देखपाल को अस्पताल और तो आर यहां एक बहतर सरकारे बिद्याले तक नहीं है जहां लोग अपने बच्चों के बहतर भविश्य का सबना बख सके बच्छा बिधान सबाच्षित्र के मुसहरी प्रखन रजवारा डी गाउं आजादी के 71 सालों के बाद भी बिजली समेथ अन्य सुवधाओं से वंचित है गाउं में बिजली एवंग PCC सरक जैसे मुलभूत सुवधाओं का नहीं होगा सुसासन की सरकार पर प्रस्ण चिन अंकित करता है देर साम होने पर पूरा गाउं और अंधेरे के आगोश में होने को मस्पाँ है सुसासन सरकार की डावे को खोखला साबिक करते वे विकास कारियों से ओसो दूर है रजवारा डी गाउं यहां के जन प्रतिलिदियों के उदाशीन रवये इस गाउं की कहानी को खुद बखुद बया करते है इस गाउं में कुल वोटर की संख्या 896 है और यहां की जन संख्या 3000 है 527 घरों वाले इस गाउं में एक प्राइमरी स्कूल और एक आंगर मारी केंत्रा है लेकिन हम इस गाउं की एक अलग तस्वीर आपको दिखाते है यह गाउं दो हिस्सों में बढ़ा है आधी अबादी को नदी पार करके अपनी मंजिल पर पहुँचना पड़ता है और आधी अबादी के लिए आने जाने का रस्त तक नहीं उन्हें पैदल अपने गाउं से मुख्य सरक पर पहुचना पड़ता है इस गाउं की भगोलिक स्थिपी एसी है कि आप लोग खुद आस्चरे चकित होगे सहर से महज कुछ किलोमेटर पर इस्थिथ है या गाउं अपने दुर्दसा पर खुद रोड़ा है अगर इस गाउं में किसी की तबियत खराब हो जाए या कोई महिला गर्वती हो तो ऐसी सिती में पहले नाउं से इसे इनके बाद इन्हें खटिया पर लादकर प्राथमिक उपचार केंद्र मुसहरी जाना पड़ता है सीटी न्यूज की टीम इस गाउं में पहुंचे और समसे पहले यहां चल रहे आंगनवारी केंद्र का निरिक्षन लिया लेकिन आंगनवारी केंद्र मानत के अनुशार नहीं ही इस आंगनवारी केंद्र में मतर 40 बच्चे ही पढ़ सकते हैं जबकि गाउं में बच्चों की जनसंख्या काफी अधी है यसे में यहां सवाल खरा होता है कि बाकी बच्चों का भुश्य कौन की इसके बाद हमारी टीम गज़वारा गाउं के प्राइमरी स्कूल पहुंचे यहां का नजारा देखने लायक था यहां कक्षा एक से लेकर 15 तकी पढ़ाई कराई जाती है यहां 3 दो कम्रे में कार्याले तथा गोदाम है लेकिन इससे दी चोगाने वाली बात यह है यहां पर पढ़ाने वाले सिक्षिका को यह तक पता नहीं कि भारत के प्रदान में प्रदानकोň यहां पाचमी तक बच्छा के बच्छी के लिए प्डाई नवे वन से फाइब तो इसके लिए वहासे बच्छा ने जागूप नहीं दूए इसके लिए हमको और हमारे सुच्छ को शुबव का एक घंथा जो होता है इसमें इसमें सभी शुच्छे को रूटीन बाई हम गेते मैं दी आदा करा मैं ही जाता हम वह वह व्हारी जाता हूं और उन बचेव को जो अच्छे घर में खेल गाया है यह फिर फीजाने नहीं आया है उनको आपने बच्छे को पंदिनी इस्कूल लेजने तभी उसकी पाएगा कुछ कर पाएगा नहीं तो भीज़ दोगी नहीं गया, दस्तिम नहीं गया यहां घ्ले रहा, इससे कुछ नहीं हो पाया। क्लास आइव के बाद आगे की पढ़ाई उनकी कैसे होते हैं? क्लास आइव की पढ़ाई जो है, यहां से बगल में लगबग तीन किलो मेटर पर एक विद्याला है, आपको फिर मुद्ली स्कूल, वहां एटकर की पाहिए। वह बच्चे यहां से निकलने के बाद वहां फिर मुद्ली स्कूल नदी में पढ़ चुका है, वह अभी अम्माइन होकर के जो प्रैमरी स्कूल है उसमेट है, वह विद्याला चलता है। एक प्रैमरी स्कूल 1-2-5 वह शुबा सात बज़े से लेकरके 11 विजए तक सता है। और दूसरी वाड़ा बज़े से लेकर 5 विजए तक सता है। तो वह वहाँ संतुष नहीं है उसी स्कूल से, तो वह लोग रहुआ, उसके मडली स्कूल 1-2-6 विजए तक जाते हैं बच्चे, लेकिन अभराल जो है बच्चे को जाने आने में जो पाशुविधा होती है। बहुत चारे बच्चे ट्रॉप आउट हो जाते हैं। वज़ा है कम्निकेशन, जो हमारे यहां बर्शात में भी कम्निकेशन खराब रस्ता कच्चा है। इसकी वेज़ा से दिकत होता है। और जिस समय हुप गर्मी पढ़ता है। इस समय बिल्कुल मिट्टी हो जाता है। जिस समय साइकल जाय तो रास्ता ऐसे ऐसे मिकलब की कट अगेम एक समस्य सिर्टी होनाता है। वजैने सिर्टी हो हिति है। नहीं मर्ड़कीशन ओखाता है। वानगेशन, मैं फटेद सेंग्ड Verfक क्याता हुप गर्मावित। इसके पढ़ाई के लिए बड़ी समझा है, चुकि नजदीप में कोई स्कूल नहीं है, उनको एनी हाव यहाँ से महिला सिर्क खालवमन, एंडीडिया, चैपमेंग जाना पड़ा है, और उनके लिए कोगनिकेशन सबसे बरा माइने रखता है, लड़कियों के लिए तो हमने एक महीम चलाया, वो एनसेस मिटीसर कॉलेज के टीम थी, उसके साथ, और वहाँ लड़कियों को लगा था, लड़कियां, उनके पैरेंट्स, लड़के जो एनसेस के खेंगेशन के लिए कोगने करके जो जो गड़ा था, जो जहां मिटी बढ़ने लाया, और जहां पर मिट लड़कियां और उनको लेता है, इसके बाद हमने लिएम से मिटा, जिलादिकारी मोडे, जुजवार को से, तो उसका होतो मेरे पास है, मैं आपको भी से लगा, और उन्हों के लड़कियों लगके इस बात को लिएम साहब से रखा, लिएम साहब ने अस्वाशन दिया, करते हैं कि वो रास्ता जो आपका ट्रंपरणी है, उसमें कमसे कम मेट्टी दलाया जा सके पिक्सोली हो, तो आप लोग कमसे कम आप आगे की पढ़ाई करते हैं, और ठीक उसके दो-चार दिन बाद मननेगा कि कोई ओपिशा राइगा, इसके अथिके निये अपना पेकियो वो आया रास्ता देख्या, जो अस्ताईय मुच्छा थे, उनके अदमी उनके सब था, उनके देखती नहीं, जो इस गाउं के लिए रास्ता की बात है, इधर से एक अस्ताई रास्ता हमने दे दिये हुने हैं, एक बड़ा सवाल यहां देखनी के लिए मिड़ा है, आपके क्लास्रूम है थे, पर उसे गोद्रां बने यह और वच्चे बाह्मदे में पढ रहा है, के खास्रूम में और बच्चे अधिक और बारी सुई और बारी सुई हैं और बच्चे बढ़ामते पर धुर पर शुई नहीं बच्चे पीछ भारी सुई हैं हमारे यहां सब्सक्राइब पच्चे के जाता इस वह इसके बहाता है जोगे हमारा थी क्लास रिता है बगल के सिमर तर्पेड़ है इसके बार प्रम का था हमारा क्लास रूम एक क्लास हमारा यहां बोल्ट और फाइप चाहिए अंग वोलकॉम भच्छे आपने बार फाइप चाहिए स्कूल की स्थिति को देखते हुए कुछ गाउंवाले अपने बच्चों को स्कूल में पढ़ने के लिए नहीं बेजते और जो जाते हैं वो बच्चे सिर्फ सुक्रवार को ही जाते हैं क्योंकि सुक्रवार को खाना जो बढ़ता है इस स्कूल का भविस्यतों अंदकार में जरूर है पर बच्चों का भी गुरिश अधर में लटका है गाओं के लोगों ने बताया कि हम लोग क्या करें ना आने जाने का रास्ता है और नहीं यहां के स्कूल में स्किति अच्छी है पाच्मा से उपर के पोई इसकूल नहीं है जो पाचमा पास करने था, वो उसके बाद क्या करता है? जाज़र कहाने पाइने पाकाने पास करेंगे, गिशने पास करने हो क्या है? कैसे जाओगे? स्टाइकलिес पाइने लिखाते हैं, बोर्व बोरे स्कूल है, चलने बोर्व दीकर्थागे हैं किस क्लास तक पड़े हो तुछ नाम दिख़ाए हो चत्ता का इस्कूल कहा पर हो गया तो यहां से कितना दूर है जाते हो कि नहीं नाम दिखाएंगे क्यों बहुत दूर है लगता इसके बाद क्या करोगे तो नाम दिखाएंगे आना ही बनेगा तो तो इसके बाद किस क्लास के पाद तुमारे बाव में कुई स्कूल है जिसमें तुमकर सपूल है तुमकर सपूल रहे हो आई कि नहीं स्कूल आगे फिर चाख पते हो दुझ मधें तो तुमकर सप्ड़ाइं करोगे तो फिर कैसे करोगे पाच्चमारे के बाद इसकूल नहीं तो फिर कैसे पड़ाई करोगे कि अगले हैं बोलो आप वह उख रहता पाइरा के बहुत दिकत है यहां मेडिली स्कूल नहीं है यह एक बनबाय है विने अभी बाहल नहीं हुआ है वह अगनबाडी में आप रहता है तो यही है अगनवारी सुखना है हुआ है यही पर सम लोग बुजर करते हैं माल, जाल, बकडी, छेर्थ, याप तुता, समसे गाउं के लोग यहां पर आके रहते हैं हम लोग यहां के नावका रहता है वोई पार जाने के लिए भी कोई सूपदा नहीं है तो हम लोग रोह ज है लो इंडिया से खरगारी सुनिनल विचे में रहता है है समसाहती है हुआ है। है अर्थ यह स्ञोग में है वकल अने जाने में सॉपदा अग्त में लोग फिर साइके उने कह लेका इस तरफ हो गया हैं thì अभी नतिजा होगा कि अभी गोरे गोरे आना पड़ेगा। अभी पानी नहीं लगा है कि यहां पर पानी और जल जमाव रहता है। उस दौरानिया गाओं पूरी तरह टापू बन गया था। यहां की स्तिती बद से बदतर हो भी थी। बाद के एक वर्स बीच जाने के बाद भी यहां के लोगों को अब तक बौावजा नहीं बन गया। और नहीं इस बांद की मरमती का कार अभी तक पूरा हुआ है। यहां पर सवाल यह उठता है कि अभी तक इस इलाके के जन प्रतनिदी क्या कर रहे थे। इन सारे सवालों को लेकर इस गाओं के मुख्या पती सिवनाथ राय के पास पहुँचे। समसे पहले हमारी टीम ने मुख्या जी को साथ लेकर दोबारा गाओं का निरक्षन किया। और गाओं के हर समस्याओं पर सवाल किये। जराब सुनिये मुख्या जी अपने आपको कैसे सही और जिला प्रसाशन पर सारा टीकर अफोगते नजर आते हैं कि आज छबीस सो को शौजार का राहत मिले दाए सब्सक्राइब। तैस्व कुछ आद्मियों को मिला। तीन सो से उपर आज पन्चित लागे जिनको 6,000 बाड़ आवार प्रेसर दिया गया। भार बार जैसे उप्रिखारी को कहा गया। पाप करते हैं damit करते हैं किसी का नवी पढ़्स पाष कर दिशे जगह चला गया जिसरे जगह चला गया लेकिन कब जा थाल में खुंज होड़े कि अधिन ripple 240 सौर कि घे सारे छोत कि झा कि एक जोने के जाका है कि आन का मिलमान हुआ यह आनि हुए यहुआ अजय बनकार ब ogni में कंपलीट नहीं हओ लेकिन वाइका इल्पिक बवस्था आइ घजूसरा बांद यद ग Dilा गया है और अजु पूल का जो कम चल रहा है आपके पंचयद में रजवारा धी और गहुदब ऑगया अब ऑगता है उसमें आज भी बुनियादी सुदिजासर लोग मरूम है, क्या वज़ा है? वहार रास्ता नहीं, राजवारा दी हमारे यहां दो पार्ट में है, बीज में बुढ़ी गंजा के तो आधा पार्ट राजवारा दी का उस पार में है, आधा पार तुस पार में है 846 का जनसंग्यादी बोटर है वहां, करी बार हाई से 3,000 बीच में वहां जैसे जनसंख्या है, लेकिन अभी तक वहां एक ही स्कुल है, प्राइमिली स्कुल है, जो उस पार में है, इस पार में उस वार्ड में जहीं से अभीतक़ जवारादी गाउओं जो है, उसमें अभी त यहां एक ही आंगनवारी है जो उस पार में है इतना तरह से अभी आंगनवारी भवन बन गया है लेकिन बहाली अभी नहीं हुगा है अच्छा मुखे जे एक बाद बहुत आहम सवाल है अगर महिलाएं जो जिनारास्ता नहीं है नाउ से अश्टी है महिलाया परसुप के दोरान क्या करें इस्तिती के बहुत खाट परलाद करके लोग लागते हैं ले जाते हैं रास्ता है कच्छा रास्ता है उस होकर कि लोगों का आना जाना एक पढ़िया दुसरे तिसरे के खेतों करके आना जाना लोगों का बना रगता है आपने अभी तक के जो इतनी बड़ी समस्या है उसको कहा तर पुर्चाने के लिए प्रियास किया है हमने उसको किसान लोग का जमीन है किसान लोग जमीन देना नहीं चाह रहा है तो उसके लिए हमने उसको भूर्जन पदादिकारी को अप्रिकेशन दिया उसको भूर्जन पदादिकारी जहाँ से सियो को लिखे सियो करंचारी को दिये और मीन को भेजे हम उसका जहाँ से लिए भी पुमारी बात किया उसने इसमें पहल कर रहा है जो रूड किसी भी तरह से बने लेकिन यहां सवस्या है यह कि भुवर जो इसलिए दिया गिया है जे किसाम का जमिन पड़ता है तो उसका जह से आपजावी बिल जाए एक रूड कनेक्ट हो जाए वहां जो लोगों का आने जाने का शुदा हो जाए जिससे एक विकास वहां बढ़ है करण आँ भार्यार बांधियम है व गारे आपते लिए भूत नीजिकत वे पुल निर्वाने दिये दिये जिसमें नहीं दुन, केल्ड़ी जिसमें ठटी इसने पढ़ियास किया है पांच वार्ड हमना चेनीत है मनीगली का काम अग नहीं चला है जतना फंड आया हुआ है इस फंड में जर्लनल का ही काम भी पूर्ण करूँए। उसके बाद पंड जब आएगा तब नली गली का ट्राम इस्टार्ट पूर्ण का दावा है पूर्णता बिजली का आपके पंचायच के पूर्णता बिजली अभी कंप्लीट नहीं है। कितना परसेंट बढ़ कभी बाती है? अभी एक दोला है इसा जिसमें 40 घर के आसपास में है, जहां बजिनी अभी तार नसीबे नहीं है. सब को सिख्छा संकार का दावा है, क्या सिख्छा की बवस्ता है? सिख्छा की बवस्ता है, नहीरा कोई इस्कूल नहीं है, जो पुराने पहले से इस्कूल है, वही इस्कूल यह से चल रहा है, यही अभी है, टीचर लोग आते हैं, बच्चे जाते हैं, बच्चे को प्रत्साहित करने के लिए पढ़ियासम लोग करते हैं, बच्चे जा इस्क कि अंतरदात आप अपने इस क्याओं को कितना नंबर देती है अभी अभी बहुत कमी है उस में अधर स्क्राम के रूप में अभी समझें यह हमारे पंचाइप उप्रभी वस्तार नहीं है समझें यह 25 परसंट है काम हो रहा है 25 परसंट यह 25 काम होना बती है नहीं 25 परसंट लिकाम हो है सबसे बड़ी समस्या यहां है रोड का समस्या है जो हम लगातार प्रियासरत है प्राइबेट लेंड सब है सरकार का कोई रोड नहीं है प्राइबेट लेंड है रोड को हम लेखिद दिया है करवाई भी उस पर चल रही है मापी जोखी भी हुआ है दिया किया है लेकिन उसका रिजलत हमी कर नहीं है यहां बाद के समय में लोक आने जाने में नाओ का साहरा लेना पड़ता है सहर भी जाना है वो नाओ या ब्युमार पड़ जाते हैं तो खाट पर लाद करके जैसे लोग ले आते हैं, नौ भी उख्लद नहीं हो पाता है, कुछ सवारी नहीं आती है यहाँ इस गाउ में जाने का मात्र एक साधन है या कोल, वो भी जरजर इस्तिती में है इस गाउ में पहुंचने के बाद यहाँ रहने वाले लोगों के मन में कई सवार थे और उन लोगों ने भी हमारे साथ इसे साधा भी किया लेकिन इनका दर्द मिटाने को कोई भी अभी तब आगे नहीं आया एक वर्ष पहले यही बान दूटा था, क्या द्रिस था उसमा उसमा तो बहुत बुड़ा हाल था लोगों का जिसमें बान दूटा वो आने जाने का सुद्धा नहीं था अर्जवाड़ाटी रोशन तो किरमामत को क्या उसमें का द्रिस था वह तो गजब द्रिस्ट था था वुड़े पाने से भागा हुआ था आने जाने का खाने के लिए लोग तरस रहा था खानी पीने के लिए परस था एक साल सब्दी जाने के जा तार क्या इस्थित्व ही है वहाँ जैसे का तैसे है अभी मोई सुद्धार नहीं प्रप्द है लोग तो तुसमें कैसे मतलब आपने पुन्यादी पुन्याद को सुद्धार नहीं हो Elizabeth इन दिनों एंडीरियन कॉलेज की कुछ छात्रा यहां के लोगों के बीच एक अभ्यान चला रही और स्वक्षता का पार्ट पड़ा है लेकिन इस गाउं में मात्र बारास हो जा लेगी हैं और ओडियप से उसे दूए है फिर भी इन छात्राओं का होसला देखने लायक है यह पैदल गाउं में जाती है और यहीं नहीं बोड़ी गंड़क नदी नाउं से पार करके पहुंचती है हम लोग भीकित एक मेने से यहां पर आकर के हमारा जो सुच्छ पार्ट सावर इंटर्शिप रखना है उसके तहत आख करें हैं हमारी टीम भी दस लगिया है हम एमिदिन पॉले से है यहां पर आगे कि हम लोगों ने लोगों को सुच्छता से रिलेटेड बेवार को अपना कि बनाने को कहा हमीं सुच्छॉले बनाने को कहा हमारी बात मान कर बहुत सी घरों में सुच्छ बना भी है आप देख सकते हैं ऑफ भी बहुत घर पाकी है करीब कि इरद 2.42 अधानी है जिसमें सी मांतर 29 ए 30 घरों में सुच्छ अबिता की है आज हम लोग मुख्याजी से भ आम दिनों में इस गाउं का या हाल है ज़र आप सूचिए कि बारिस के दिनों में इस गाउं का क्या हाल होगा सुसासन के दावे करने वाले जन प्रतिनीदियों जरा इस गाउं की वह भी देख लेगा क्या आपके दावे और वाइदे को ठेंगा दिखा नहीं रही है रजवारा गाउं बच्चे समाज का भविश्य होते हैं किसी देश का विकास युवाप एडिपर्टी का हुआ है लेकिन रजवारा गाउं को बच्चों का मंजर कुछ इस कदर दिखा कि सरकार द्वारा चलाए जा रही सारी यूजनाएं धुमिल दिख रही हैं आज भी छोटे छोटे बच्चे बिना कपरे मिट्टी में खेलते दिख रहे हैं सर्व सिक्षा अभियान की बुनियाद इन बच्चों को देखने के बाद खूखली साबित हो रही है सर्व सकते बच्चों को देखने के बाद इन बच्चों को दोक्ते हैं झाल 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 झाल